अपने अलहदा अंदास से प्रत्योगिता परिक्षाओं की तयारी कराने वाले पटना के खांसर एक बार फिर से चर्चा में है हाला कि इस बार चर्चा का विशे उनका पढ़ाना नहीं है बल्कि एक तस्वीर है जो के वाइरल हो रही है इस वाइरल तस्वीर के बाद से ये चर्चा अब जोरूं पर है कि क्या खांसर अब राजनीती में आने वाले है खियास लगाया जा रहा है कि खांसर चुनाओ भी लड़ सकते है अब पूरा मामला क्या है आईए आपको इस रिपोर्ट में बताते है नमस्कार हमार नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है एबिपी बिहार तस्वीर गुरुवार को लोग जन्शक्ती पाटी के ट्विटर हांडल से शेर की गई है ये बताया गया है कि तस्वीर कवी प्रवीन मिश्रा के सुपुत्र के जनम दिन के दोरान की है उनके आवास पर चिराख पासवान आशरवाद देने पहुचे थे यहीं शिक्षा जगत के मशूर टीचर खानसर से उनके मुलकात हुई अब इसी तस्वीर को लेकर कई तरह की चर्चाएं हो रही है लेकिन आपको बता दें कि यह कोई पहला मौका नहीं है जब खानसर को लेकर इस तरह की चर्चा हो रही है आपको याद होगा कि इससे पहले भी खानसर की राजनीते में आने की चर्चाएं हो रही थी खान सर को एक चुनावी प्रचार अभ्यान में भी देखा गया था इस दोरान खान सर एक चुनावी प्रचार गाड़ी पर भी नजर आये थे हाला कि तब वो अपने मित्र विपिन सर के लिए चुनाव प्रचार कर रहे थे विपिन सर तब मुख्या का चुनाव लड़ रहे थे और अब एक और तस्वीर जिसके वाइरल होते ही एक बार फिर हंगामा होने लगा है और क्यासों का बाजार भी गर्मा गया है ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि आगे खान सर क्या करते हैं पर जो भी हो हंगामा तो मच ही गया है तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए आप ऐसे हमारे साथ बनी रहिएगा और देखते रहिएगा EBP बिहार